नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप देख रहे हैं पीम एविद्या चानल चानल नमबर नो और आप सभी का स्वागत करती हूं मैं रेणु भट हमारे इस लाइफ फोरिन प्रोग्राम है अपने सभी देखने वालों को हम बता दें कि हम इस सत्र में बात करने वाले हैं संस्कृत के नवी कख्षा के विद्यारतियों के लिए और आज का हमारा शीर्षक है रचना अनुवादम और आपको इस शीर्षक पे विस्तार से जानकारी देने के लिए हमारे साथ स्टूडिय में जुड़ चुके हैं हमारे विश्यषक ये चलियों से परिछे लेते हैं आप अपने सभी देखने वालों को हम बता दें कि बच्चों अगर आपके मन में कोई भी सवाल लाए इस विश्य से जुड़ावा या पर इस शीर्षक से जुड़ावा कुछ जारना चाहते हैं यह आप अपनी बात आप साचा करना चाहते हैं तो आप बेजी जग हमें काल कर सकते हैं माई तेलिफोन नंबर पर जो आपको इस वक्त अपनी टेलीविजिन स्क्रीन पर निसरा रहे है हमारा नंबर है ।ी छ www.ph.class9th.hcit.nic.in तो इन दोनों ही माधिमों से आप हम से जोड सकते हैं और अपने सबी सवाल और अपने सभी क्वेरिस आप हमारे विशेशग़ के साथ साचा कर सकते हैं तो चलिए हम इस सत्र की शुरुवात करते हैं और आपने विशे शगी से हम जानना चाहेंगे कि सर आज के हमारे सत्र में आप हमारे बच्चों के लिए क्या कुछ खास लेकर रहे हैं मेडम आपने जो रचना अनुवाद शिरसक की चर्चा की अगर हम बात करते हैं तो रचना और अनुवाद रचना और अनुवाद दोनों सुनने में तो कुछ जुड़े जुड़े और ससंबंधी शब्द लगते हैं लेकिन इनमें काफी अंतर होता है दोनों ही लेखन विधा हैं लेखन विधा हैं श्रेक्षिक गति विधिया हैं इस दृष्टी पर शाम्यता है दोनों में परन्तु जब हम विचार करेंगे कि रचना क्या होती है और अनुवाद क्या होता है आज हम दोनों ही विश्यों पे तensation करेंगे और दोनों को उदाहरोनों से भी हम समझने की कोशिश करेंगे कि इनमें अंतर एक प्राव होटां यह सब देशार लिपाएं से नमी हन्ता परस्तेश से अरे घ्राचन में बड़ सूलIGHT मुझ व था में अनुवाद की तो जसेते हैं पिक किए और हम के शब्ड शब्ड शबंड होता है आनवाद प्रमुख्छ कोंड कर दोदे सम्सकृत की शबतलर के शबतोड क सबस्तर कि दूसरे भावा को छीजी होती लिएा है जो एकश शब्ड शब्ड में जात Link यह भाषा कहें, शब्द की जगए, हम संस्कित की भाषा के शब्दों का जब भाषा अंतर करते हैं, दूसरी भाषा में अनुवाद करते हैं, तो हुबहु शब्द उसी अर्थ को कहने वाला जिसमें कोई भेद ना हो, ऐसा कई बार होता है कि वो शब्द नहीं मिलते, किसी अन्य अर्थ में प्रियोग होने वाले शब्द होते हैं, तो अहां भावानुवाद मायने रखता है, भावानुवाद का महत्तो होता है, कि वक्ता जो कहना चाह रहा है, वक्ता का जो अभी प्राय है, उसे व्यक्त करने में जो अनुवाद है, वो समर्थ हो पा रहा है या नह अर्थात जिस अभी प्राय से वाक्यांस का प्रियोग हुआ है, अनुवाद भी उसी वाक्यांस को उसी रूप में कह पा रहा है कि नहीं, ये अनुवाद की स्थिती होगी, अर्थात अनुपस्चात, अनुवाद शब्द से ही अर्थ ध्वनित होता है, पता चलता है, कि प्रिजित विशय है, जिसकी सरजना पहले हो चुकी है, ऐसे शब्दों को, वाक्यांसों को, अनुच्छेदों को, या पाठ कुछ भी हो सकता है, उसे जब हम भाशांतर प्रियोग करते हैं, दूसरी भाशा में प्रियोग करते हैं, और वी भावानुवाद के साथ में, शब् जैसे ब्लूप्रिंट शब्द है, अभी अंग्रेजी में ब्लूप्रिंट प्रियोग होता है, इसका जब आप गूगल से ट्रांसलेशन करके देखें, तो नीला पत्र दिखाई पड़ेगा वो, लेकिन उसका अर्थ नीला पत्र नहीं होता, ये शब्दा नुवाद हो गय उस अर्थ को विल्कुल नहीं कहेगा, उससे भिन्न हो गया, इसलिए रचना नवीन स्रिजन होता है, नव प्रियोग होता है, या रचना करने में व्यक्ति स्वयम के विवेक का प्रियोग करता है, और स्वतह स्रिजित जो या स्वयम के द्वारा किया गया जो प्रियोग हो वो रचना के अंतरगत आता है और इसी तरह जो पुर्वर से स्रिजित विशय है उनका दूसरी भाषा में अपनी भाषा में कहना अनुवाद के अंतरगत आता है ये दोनों में भेद होता है हम स्लाइट के माध्यम से कुछ उदाहरणों को देखेंगे और इन उदाहरणों के माध्यम से हम पढ़ने का आज के विशय को पढ़ने का प्रयास करेंगे और आप हमारे साथ लाइव देख रहे हैं तो आप इस तरह के उदाहरणों को अपनी पुस्तिका में लिखने का प्रयाश कीजिए और लिख करके उनको जैसा एक उदाहरण होगा तत समानांतर अनेक उदाहरणों का भी अभ्यास कीजिए ऐसे अभ्यास करने से भाषा कोस की वृद्धी होगी और आप तत समानांतर वाक्यों को बोलने में सक्षम हो पाएंगे रचना नुवादम यहां आज का जो शीरशक है रचना नुवादम से ही ध्वनित होता है कि रचना और अनुवाद रचना चा अनुवादस चा एतयो हो समाहार इनका जो समाहार है दोनों ही प्रधान है तो आज की पार्ट में दोनों की प्रधानता है रचना को भी हम देख स्लाइट में हम देखते हैं की सबसे पहले जो वाक्य प्रयोक क्या गया है खात्रहा घ्राउ आगत्चन्तु हुआयं असमिन सत्रे संस्क्रित वाक्या नाम रचना कुशल प्रापत Wolver这样 क faut इत्य अर्थम अभ्यास अस्य आवश्यक्ता भवति अत्र अभ्यास आर्थम कति पयोदा हरणानी पठामह आपने जो वाक्यांश पढ़ा यहां पे कई शब्दों को पढ़ा जो यह अनुख्षेद आपने पढ़ा यह अनुवाद नहीं है यह रचना के अंतर गताएगा क्योंकि यह लिखा गया कुछ उद्देश्य पूर्वक लिखी गई रचना है च्छात्राह आगच्छन्तु च्छात्रो आओ वयम अस्मीन सत्रे हम लोग इस सत्र में सम्स्कृत वाक्यों की सन्रचना कौशल की वृद्धी है तू सम्स्कृत वाक्यों की सन्रचना कौशल की प्राप्ती के लिए प्रयत्न करते हैं कथम बयम आत्मनह भावम सम्स्क्रित भाषया प्रकटई तुम शक्नुमा कैसे हम अपने भावों को सम्स्क्रित भाषया में बोलने में समर्थ हो सकते हैं इत्य अर्थम अभ्यास अश्य आवश्यक्ता भवती इसके लिए हमें अभ्यास की आवश्यक्ता होती है अत्र अभ्यासार्थम कतिपय उदाहरणानी पठा महां यहां पर हम अभ्यास के लिए कुछ उदाहरणों को पढ़ते हैं अब आपने देखा होगा कि पहले ही बार में हमने उसे पढ़ा जो समस्कृत में लिखे हुए यह वाद कि हैं दृष्य पटल पे जिने हम देख रहे हैं यह रचना है लेकिन जब हमने इनको हिंदी भार्षा में बोला वो अनुवाद हो गया यह दोनों में अंतर हैं इसी तरह हम दृष्य पटल पे देख रहे हैं बालव खेलती यह रचना है लेकिन बालव खेलता है यह अनुवाद है यह वालव धावत दो बालव दोड़ते हैं है ना तो अब इसे आप अंग्रेजी में बोले हिंदी में बोले अपनी मात्रि भाषा गुजराती में या अन्य काश्मीरी तमिल तेलगू किसी भी भाषा में बोले वो अनुवाद हो जाएगा इसी तरह बालाह संती बालक बालिकाएं हैं महिलाहा वदंती महिलाएं बात कर रही हैं हाँ बात कर रही हैं बोल रही हैं वदंती अर्थात बोले रही हैं इसी तरह पुषपाणि विकसंती पुषप विकशित हो रहे हैं उनका विकास हो रहा है माले फूल खिल रहे हैं ऐसा आप अपनी भाषा में इसे बोल सकते हैं आप इन्हें अपनी मात्री भाषा में प्रयोग करके अपने शब्दकोसों को शब्दकोष की अभिवृद्धी के साथ साथ सम्स्कित के साथ उनके तादात्मे को देख सकते हैं कि किस प्रकार से आपस में भाषाएं जुड़ी हुई हैं आपस में एक दूसरे से संबंधित ह है ना, ऐसे कुछ उदारण हम देखेंगे, जो प्रथम पंक्ती में देख रहे हैं, छात्रह पठती, ये इसके नीचे का पूरा स्तंभ, हम कह सकते हैं कि ये रचना है, क्योंकि ये लेखन किया गया है, ये मूल है इसका, जो भी भार्षा, सब उदारण के तौर प्याप ऐसे में अब अगर गुजराती भाषा में अगर वो लेखन करता है, तो वह उसका लेखन मात्रि भाषा में ये नवीन स्रिजन होगा तो रचना कही Państणा कही जातेगी, लिखिन अगर वो गुजऑराती से संस्कृत भाषा में अनूधित होता है, अनुवाद किया जाता है, तो मूल रचना स्रीजितवाद के होगा इसको अंग्रेजी में स्टूडेंट रीट्स कह सकते हैं ये इसका अनुवाद हो जाएगा और छात्र पढ़ता है ये हिंदी अनुवाद होगा इधर अंगल भाषा में अनुवाद होगा और दूसरा हिंदी भाष्या में अनुवाद कहा जाएगा बालक हसती बालक हसता है माता आगच्छती मा आती है आप इनका आगे का उच्चारण आप कीजिए शिक्ष कह पाथ यती आगे क्या कहेंगे तीचर टीट्स और अगर हिंदी में देखें उसका अनुवाद तो शिक्ष पढ़ाता है पढ़ाता है पाथयती अर्थात पढ़ाता है पठती अर्थात पढ़ता है आगे कीजिए फार्मर प्लोद फील्ड और क्रिशक खेत जोतता है क्रिशक खेत जोतता है तोड़ता है जो श्रमिक है मेहनत करने वाला व्यक्ति वह पत्थर तोड़ रहा है लिपिक है कार्यम करोती यह इसका अनुवाद हो रहा है इसी तरह क्रीड कह क्रीडती छात्र लेखम लिखती आपने इन सारे वाक्यों में एक समानता देखी होगी सभी वाक्यों वर्तमान काल के हैं छात्र पढ़ता है बालक हसता है माता आती है सभी के सभी वर्तमान काल के उदाहरण आपने देखे आपको पता होगा एक विधी है पढ़ाने की विधी जिसे हम अनुवाद विधी कहते हैं अनुवाद विधी शिक्षण की एक विधी है या शिक्षण की एक शैली है कला है जिसके माध्यम से हम दो भाषा का प्रियोग करके उदाहरर के तौर पे कोई हिंदी भाषा को नहीं जानता किसी बच्चे की मात्री भाषा सम्स्कृत है तो अगर उसकी मात्री भाषा सम्स्कृत है या मात्री भाषा तमिल है तो तमिल से दूसरी भाषा को सीखने के ल हम अनुवाद विधी का प्रियोग करते हैं यह अनुवाद विधी अत्यंत मनोहारी होती है क्षात्रों के लिए क्योंकि वो उसको पूर्व से परचीत होते हैं अपनी मात्री भाशा से वो परचीत होते हैं इसलिए इस अनुवाद विधी का प्रियोग किया जाता है अभी हम उदाहरण में जो देखे वाक्यांसों को हमने जो देखा कि बालकाः पठती चात्रा पठती अब उसको अंग्रेजी में और हिंदी में अनुवाद के तवर पे रखा गया चात्र हिंदी को अगर जान रहा है तो उसके साथ तालमेल बैठा पाएगा और समस्कित में उसे क्या कहते हैं सहज समझ पाएगा इसी तरह अगर अंग्रेजी भाषा के वाक्यों से परचित है तो एक भाषा के द्वारा दूसरी भाषा को सीखना जब हमें होता है तो अनुवाद विधी इसके लिए महत्तो पुरुण होती है उपयोगी विधी होती है जिसकी सहायता से हम वा संस्था भी N-C-E-R-T या सभी शैक्षनिक संस्थाएं बहु भाषिक्ता को महत्तो देते हैं व्यक्तिकों बहु भाषा विध्य होना चाहिए अनेक भाषाओं को सीखना चाहिए और जब हम अनेक भाषाओं को सीखते हैं तो फिर भाषाओं के आपसी संबंध को समझ पात एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं उनका एक ऐसा अस्थान होता है जहां पर बाइडर होता है वो आपस में मिले होते हैं वैसे ही भाशाएं भी परस पर नदी की तरह बह रही है जब गंगा हिमालय से निकलती है तो उनका नाम अलग होता है और फिर आगे बढ़ती जाती है कभी वो गंगा के रूप में होती है अलकनंदा के रूप में होती है हुगली के रूप में हो जाती है नाराणी के रूप में होती है तो नाम बदलता जाता है कभी भागी रथ ही होती है ऐसे ही भाशाएं भी सरिता के समान प्रवाह शील हैं उनका प्रवाह होता रहता है और वो अलग-अलग स्थानों पर जाकर अलग-अलग जगह जाकर नाम बदल देती हैं उनका नाम लोगों के आधार पे खेत्र के आधार पे बदल जाता है सौहाविक है उनका स्वरूप भी कुछ-कुछ उच्चारण के भेज से बदल जाता है क्योंकि उच्चारण में भार्षिक उच्चारण के स्तरपी ये देखा जाता है कि खेत्रगत प्रभाव बहुत जादा होता है आप दिल्ली के स्थानी जो निमाशी है उनका उच्चारण देखें और हर्याडा के उच्चारण में इसी तरह भिहार के उच्चारण में दख्षिन भारत चले जाते हैं उडिसा चले जाते हैं राज्य के स्थल विशेश उच्चारण के खेत्र में मायने रखते हैं उनका भेद स्वावाविक होता ही है इसे भाषा में खेत्रगत प्रभाव कहा जाता है तो अनुवाद जो होता है हमें अनेक भाषाओं से परिचय में सहायक होता है हम अभी स्लाइड के अगली क्रम में देखेंगे कि कुछ उदाहरण जैसे पीछे हमने एक वचन का उदाहरण देखा था इस स्लाइड में हम दो वचन के उदाहरण देख रहे हैं यहाँ पे दूई वचन का प्रियोग है जैसे आजव त्रेणानी चरतह इसको क्या कहेंगे तू गोट्स गेज ग्रास दो बक्रे खास चरते हैं तो यदि किसी की मात्री भाषा बच्चे की समस्कृत है वो सहच समझ जाएगा कि आजव त्रेणानी चरतह का ताटपरे क्या है वो समझ जाएगा लेकिन जिसे अंग्रेजी का ग्यान है अथवा हिंदी भाषा को जान रहा है वच्चा उसको समझाने के लिए हमारी ये विधी बहुत महत्तो पूरुन होगी इसके द्वारा अच्छे से समझ पाएगा कि हम कहना क्या चाह रहे हैं और साथ ही साथ उसे वाक्य विइन्याश का एक प्रकार भी पता चलेगा है ना जैसे आजव इससमें दो कहने की जरूरत नहीं है लेकिन अंग्रेजी में आपको दो कहना पढ़ेगा सम्स्रित की ये विशेष्टा है कि इसमें जो प्रत्य लगे होते हैं अजाव में जो अउ लगा हुआ है वो प्रत्य दो अर्थ को कह रहा है उसका अर्था है दो अजाव अर्थात दो बकरे लेकिन हिंदी और अंग्रेजी में अन्य भाषाओं में दो को कहने के लिए रखा गया है यह यह भाषागत विशेष्टा होती है जब हाशाओं की अपनी एक विशेष्टा होती है वह उसके प्रभाव से इस तरह के अंतरह में दिखते हैं ऐसे ही वानरव कूर देते हम डू मंकीज चंप दो बंदर कूदते हैं हां यहां पर भी आप देखेंगे कि दो संख्या संस्क्रिट में आपको दो संख्या यहां अन्हीं दिख रही है है लेकिन उदाहरण में दो देखा जा रहा है दो शब्द रखा गया है क्यों ऐसा भी हो सकता है जैसे अगर हम सं कि भी संख्या क्या एक सबस्ष्ट अनुमान नहीं है और उसे दो अश्ट है समस्कृत में तीन वचन है ना एक वचन द्वी वचन और बहु वचन एक वचन में एक वचन वाले प्रत्य हैं जो लग जाते हैं वो जिसके साथ जुड़े रहें वो उसकी पहचान होती कि वो एक में ही प्रियोग होता है एक व्यक्ति के लिए एक वचन का प्रियोग और ऐसे ही अगर संख्या दो है दो व्यक्तियों के लिए द्वी वचन का प्रियोग और दो से अधिक तीन या तीन से अधिक संख्या होती है तो वहां बहु वचन का प्रियोग होता है हम दो को कहने के तो वानरव यहां पर्ट्य लगा हुआ है वो प्रत्य दो कह रहा है यहां पे अपुदारन मेंट देख रहे हैं हम अजय अवध है डि यहां में भी आव है इसे ही संस्रिप की एक जो कोडिंग सिस्टम है इसकी वज़ा से कम्पुटर के लिए सहज भाशा मानी जाती है यही इसके कुछ फैक्ट होते हैं कि एक बार अगर अव पहचान वाला उसे कम्पुटर को बता दिया गया तो उसमें आप जैसे ही कोई भी शब्द टाइप करें के इसके साथ अव जोड के ऊद्वी बना लेगा आपको बारोक भी नहीं है अचचा आप दु आजव कह सकते हैं वर्स這邊 वहुरिफ को खुट होगा लेकिन आप नहीं भी प्रियोग पह enfermed वो अर्थ आजाएगा जैसे यहां पर नहीं इसे एज अ को भी करता हूं दो आपने अपने आप जाएगा वैसे ही हम यह संज्ञ जो प्रत्य होते हैं वो प्रत्य उस संख्या को व्यक्त कर देते हैं जिसके साथ यहां पर हम आपको यह भी बताते हैं कि तकरीबन साड़े तीन मिनट का समय हमाई पास और शेश हैं हां तुसमें हम अपनी बात को पूरी करने का प्रयाश करेंगे स्लाइड में हम कुछ उदारण और देख लेते हैं जिन उदारणों के माध्यम से हम इन्हें समझेंगे तो सिंगव गर्जतह इसका अनुवाद क्या होगा जरा आप बोले तू लाइन्स रोर और दो शेर गरजते हैं आचार्यव पाठयतह तू टीचर्स टीच दो आचारे पढ़ाते हैं धनिकव वस्त्रदानम कुरुतह तू रिच में गेव क्लोट्स दो धनी वस्त्रदान करते हैं क्रिशकव खेत्रम कर्शतह तू फारमस प्लो दफील दो किसान खीत जोटते हैं इसी तरह हम तीन के लिए बहुवचन का प्रियोग करते हैं सबसे पहले आपने एक वचन का देखा था उदाहरण आग पीछे दो वचन और यह बहुवचन के उदाहरण हैं इनमें आप देखेंगे कि जो करता होता है मानि कारी को करने वाला व्यक्ति वो तीन से अधिक होगा जैसे धनिकाह धावनति अब यहां संख्या तो नहीं बताई गई लेकिन तीन चार पांच छे साथ आठ आप जितना चाहे इसमें जोड सकने हैं दस धावकाह धावनति दस दोडने वाले दोड रहे हैं त्रइय अधावकाहा धावन्ती तीन दोड ने वाले दोड रहे हैं ठीक है साउं लोग अगर है तो शतम धावकाहा धावन्ती साउं लोग दोड रहे हैं संख्या के वल आपको मेंशन करनी होगी है ना ऐसे ही धावका धावंती में संख्या नहीं बताई गई है इसलिए इसका अनुवात क्या होगा रनर्ष रन धावक दोड़ते हैं ठीक है लेकिन इस वाक्य से पता चलता है कि बहुत सारे लोग हैं एक साथ जी दोड़ रहे हैं क्योंकि जैसे यहां धावका में यह का सिस्टम यहां पर भी है अंग्रेजी में भी ऐसा देखने को मिलता है ऐसे हिस्ट्रमिकाह कारियम कुर्वन्ती मजदूर कारे करते हैं पाचकाह भोजनम पचंती भोजनम पचने वाले बनाते हैं छात्राह पाथान पठंती नद्य वहंती हम जो वाक्य बोल रहे हैं यह स्रिजितवाक के हैं और आप जो बोल रहे थे वो उसका अनुदीत रूप है है ना जी ऐसे ही इसमें हम जो उदाहरण देख रहे हैं तौम कुत्रग अच्छासी अभी आप कथम पुरुष के उदाहरण देख रहे थे यह तुम और हम के उदाहरण है यह उत्तम पुरुष और मध्यम पुरुष के लिए प्रियोग होता है तुम प्रथम पुरुष में प्रियोग नहीं होगा सदा हर समय मध्यम पुरुष में रहेगा और ऐसे ही अहम आवाम वयम ये जिल अन्तिम के तीन वाक्य हैं वो हर समय उत्तम पुरुष में प्रियोग किये जाते हैं है और बहुत के लिए प्रयोग करना है तो हम इनके उदाहरण यथा करम से देख सकते हैं जो बच्चे देख रहे हैं उनके लिए एक उदाहरण जो देख रहे हैं अभ्यास का कारिया है इन्हें अपनी पुस्तिका में ऐसे ही लिख करके अंग्रेजी में, हिंदी में, अथवा अपनी मात्री भाशा में जो भी उनकी भाशा है वो लिखने का प्रयास करेंगे तो हम अपने सभी छातरों से ये उमीद रखते हैं कि वो ये अभ्यास ज़रूर करेंगे और हम तक जरूर पहुंचाएंगे, आप अपना फीडबेक हम तक पहुंचा सकते हैं, dth.class9.r.cit.nic.in और हमें ये पूरी अमीद है कि आप अपना ये वाला कार्य और activity हम तक पहुंचाएंगे, हम इस सत्र को यहीं पर समात करना चाहेंगे, लेकिन उससे पहले हम अपने विशेशगे, दॉक्टर वेज सर्थ हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं, कि आप स्टूडियो आए और आपने हमारे 9th नवी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए, रचना अनुवादम इस विशेपर इतनी अच्छी विस्तार से जानकारी थी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, अपने सभी देखने वालों को हम कह दें, कि दियर लेर्नर्स और व्यूवर्स, अभी समय एक छोड़े से ब्रेक का ब्रेक पर जा रहे हैं, ब्रेक के बाद अपने एक और स्पेशल सेशन के साथ हम हाजिर होंगी, जो है वेबिनार, अभी फिलाल मुझे रेन भट को दीजिए, जाज़त, नमस्कार.